अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। ये हमारा तीसरा ऑनलाइन लेक्चर है फ़िज़िकल केमिस्ट्री में। Chemical Thermodynamics का चैप्टर हमने स्टार्ट किया हुआ है। इसमें अब तक हमने <clears throat> first law of chemical thermodynamics तक फ़िज़िकली और ऑनलाइन लेक्चर्स में स्टडी किया है। आज हम नेक्स्ट मूव करेंगे सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स की तरफ, और उससे पहले कुछ इसमें टर्म्स हैं वो स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले इसमें स्पॉन्टेनियस और non spontaneous process chemical thermodynamics के हवाले से क्या होते हैं। इससे पहले एक लेक्चर में हमने रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस भी स्टडी किए थे। अब इसी तरह Chemical Thermodynamics के मुताबिक जो प्रोसेस चल रहे हैं जिनकी हम थर्मोडायनामिक्स स्टडी करते हैं, नेचुरली या आर्टिफिशियल लैब में कोई भी प्रोसेस है जिसकी हम हीट चेंजेस, जिसकी हम थर्मोडायनामिक्स को स्टडी करना चाह रहे हैं, वो प्रोसेस या तो स्पॉन्टेनियस हो सकता है या फिर नॉन स्पॉन्टेनियस हो सकता है। रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस को एक नए टर्म के साथ, एक नई डायरेक्शन के साथ, नई डेफिनेशन के साथ हम उनको ही एक्सप्लेन करेंगे। ये स्पॉन्टेनियस और नॉन स्पॉन्टेनियस जो प्रोसेस हैं, ये थोड़ा इसमें वेस्ट कंसेप्ट है, थोड़ा इसमें हम देखेंगे कि जो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है वो क्या होता है। एक ऐसा प्रोसेस जो ख़ुद ब खुद हो, लफ्ज़ से ज़ाहिर है स्पॉन्टेनियस का मतलब ख़ुद ब खुद हो, जिसको करने के लिए कोई एक्सटर्नल एड की, किसी एक्सटर्नल जो है हेल्प की, एनर्जी की, असिस्टेंस की ज़रूरत ना हो, वो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस कहलाता है। A process which takes place on its own without any external assistance is called spontaneous process. तो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस जो होगा वो हमारे पास खुद ही होता है। इसकी क्या की पॉइंट्स हैं? एक तो जितने भी नेचुरली अकरिंग प्रोसेस जो कुदरतन खुद ब खुद हो रहे हैं, जिसमें मैन मेड हमारा कोई हाथ नहीं है, नेचुरली अकरिंग सारे प्रोसेस स्पॉन्टेनियसली होती हैं, वो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस की कैटेगरी में आते हैं। जो नेचर में होगा वो स्पॉन्टेनियस होगा। दूसरा, ये जो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होते हैं यूनी डायरेक्शनल होते हैं, एक ही डायरेक्शन में ये मूव करेंगे।
ठीक है। यूनिडायरेक्शनल अगर हैं, लेफ़्ट टू राइट जा रहे हैं, लेफ़्ट टू राइट जा रहे हैं, तो मतलब ये वापस नहीं आएंगे, ये इरिवर्सिबल होंगे। यूनिडायरेक्शनल हम क्या कहते हैं, इरिवर्सिबल रिएक्शंस होते हैं, परमानेंट चेंज होती है, इरिवर्सिबल। इनको रिवर्सिबल नहीं किया जा सकता, खुद ये रिवर्सिबल नहीं होंगे, रिएक्शन रिवर्स नहीं होगा। हाँ, अगर आप उस पर एक्सटर्नली इन्फ्लुएंस करते हैं, किसी एक्सटर्नल सोर्स से आप उसको एनर्जी प्रोवाइड करके खुद ही रिवर्स करेंगे तो फिर वो नेचुरल नहीं रहेगा। हम उसको रिवर्स बना सकते हैं लेकिन उस पर एनर्जी जो है वो अप्लाई करेंगे, एनर्जी उसको प्रोवाइड करेंगे, फिर वो रिवर्सिबल होता है। ऑन इट्स ओन वो रिवर्सिबल नहीं होगा, ठीक है। तो बाय डेफिनेशन जो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हमारे पास वो होते हैं जो खुद ही खुद ब खुद चलते रहें, तो वो सिर्फ एक ही डायरेक्शन में चलती हैं और वो थर्मोडायनामिकली इरिवर्सिबल होते हैं। इनकी डेली लाइफ एग्जांपल्स में हमारे पास सबसे पहले तो flow of water from higher level to lower level. Naturally होता है कि पानी हमेशा जो है ऊंचाई से गहराई की तरफ आता है, हायर लेवल से लोअर लेवल की तरफ खुद ही दौड़ेगा, खुद ही आएगा, ठीक है। अब इसमें देखिए सारे ये पॉइंट्स पे पूरा उतरती है ये एग्जांपल, ठीक है। ये एक ही डायरेक्शन में चलती है, बिल्कुल ठीक। इसको खुद ही ये लोअर लेवल से हायर लेवल की तरफ पानी को अप हिल खुद ब खुद नहीं होगा। ये लोअर लेवल से हायर लेवल की तरफ पानी को पहुंचाना है तो फिर हमें क्या करनी पड़ेगी, एनर्जी देनी पड़ेगी, उसको ज़बरदस्ती प्रेशराइज करके जो है वो ले जाना पड़ेगा, फिर तो वो नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस बन जाएगा। स्पॉन्टेनियस ये उस टाइम तक रहेगा जब तक ये खुद ब खुद जा रहा है। खुद ब खुद ब खुद जो है ये हायर लेवल से लोअर लेवल की तरफ जाता है। तो ये स्पॉन्टेनियस प्रोसेस की एक एग्जाम्पल है, नेचुरली अकरिंग एग्जाम्पल है। इसी तरह आप किसी रूम में कोई जो है सेंट वगैरह या कोई खुशबू कुछ चीज़ उसको या कोई गैस इस टाइप की है, ठीक है, किसी सिलेंडर से आप उसको बाहर छोड़ते हैं तो गैस पूरे रूम में डिफ्यूज़ हो जाती है, उसकी स्मेल जो है वो डिफ्यूज़ हो जाएगी। तो ये भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। अब गैस जो है अगर आप कोई सिलेंडर जो है उसमें लीक होता है, उसमें से गैस निकलती है, ठीक है, या आप सेंट में से, ठीक है, उसमें से गैस को स्प्रे करते हैं, अब उसमें से जब गैस निकल गई बॉटल में से तो फिर उसको आप रोक नहीं सकते, फिर वो पूरे कमरे में जहाँ पे भी उसकी है वो डिफ्यूज़ हो जाएगी खुद ब खुद। तो डिफ्यूजन ऑफ गैसेस जो है स्पॉन्टेनियस प्रोसेस, ठीक है, रिवर्सिबल इसको नहीं किया जा सकता, गैस डिफ्यूज़ हो जाएगी। इसी तरह ice melting in lukewarm water, ठीक है, जो अंडर ग्राउंड वाटर होता है, वाटर के एक सरफेस के नीचे गर्म पानी है, तो उस पर देखें जिस तरह हम कहते हैं कि सर्दियों में ऊपर जो है पानी के ऊपर एक बर्फ़ की तह जम जाती है, नीचे गर्म होता है, तो नीचे जो पानी है उसकी टेम्परेचर, अब ये नेचुरली होता है, तो इससे जो आइस की मेल्टिंग होती है, आइस जो है वो पानी में चेंज होगी तो ख़ुद ब खुद होगी। मेल्टिंग ऑफ आइस जो है, अगर आप उसको वैसे रख दें, वैसे ही अगर धूप में आप रख देते हैं किसी बर्फ़ को किसी बर्तन में डालकर, तो ये ऐसे देखें मेल्ट हो रही है, ख़ुद ब खुद ही मेल्ट हो रही है, ठीक है। तो ये एक हमारे पास स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हुआ। इसी तरह common salt dissolving in water, पानी में आप नमक डालते हैं खुद ही हल हो जाएगा, ठीक है। ये भी एक हमारे पास क्या है, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। आयरन रस्टिंग, आयरन को जंग लगना, ठीक है, ये भी खुद ही आयरन जो है उसको जंग लग जाएगा, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। एवेपोरेशन ऑफ वाटर, पानी जो है हर टेम्परेचर पे किसी उस पर रखें खुद ही बखुद जो है उसकी एवेपोरेशन होती रहेगी। अगर आप उसको हीट मज़ीद दे देते हैं, टेम्परेचर देते हैं, तो उसका रेट ऑफ एवेपोरेशन बढ़ जाएगा, ठीक है। लेकिन यह है कि एवेपोरेशन आपने जिस तरह पढ़ा कि एवेपोरेशन हर टेम्परेचर पे होती है, रूम टेम्परेचर पे भी आप पानी जो है उसको रखेंगे किसी बर्तन में तो उसमें से एवेपोरेशन होती रहेगी, हर टेम्परेचर पे एवेपोरेशन होती है। बस ये है कि टेम्परेचर अगर कम होता है, आप एट इट्स ऑन उसको खुद ही एवेपोरेट, आप चाहते हैं कि खुद ही वो जो है एवेपोरेट करे, उसको आप हीट प्रोवाइड करके उसको बॉयल नहीं करते, एवेपोरेट नहीं करते, तो उसका रेट ऑफ एवेपोरेशन स्लो होगा, लेकिन एवेपोरेशन इटसेल्फ जो प्रोसेस है ये खुद ब खुद होता है। आप अगर इसको एनर्जी देते हैं, हीट देते हैं, तो आप उसका रेट ऑफ एवेपोरेशन बढ़ा रहे हैं, एवेपोरेशन ऑलरेडी पहले भी उसमें हो रही थी। तो ये स्पॉन्टेनियस प्रोसेस और इसके एग्जांपल्स हैं, बहुत इजी है। इसके बाद हमारे पास नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस, इसका रिवर्स हो जाएगा कि ऐसा प्रोसेस जो खुद ब खुद ना हो, ठीक है, जो डिपेंडेंट हो एक्सटर्नल सोर्स पे। अगर हम उसको एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, वो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, उसके बाद उसमें कोई चेंज आती है, वो रिएक्शन प्रोसीड करता है, तो वो नॉन स्पॉन्टेनियस, यानी एनर्जी का मोहताज है, एनर्जी देनी पड़ेगी, खुद ब खुद जो है वो नहीं रन कर सकता। तो एन अंडरगोनिक रिएक्शन, या इसको नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन भी कहते हैं, या अनफेवरेबल रिएक्शन। जा रहा है जो चीज़ फेवरेबल होती है तो वो खुद ब खुद उसको एक फेवर मिल, फेवर उसको मौजूद है, तो वो स्पॉन्टेनियसली खुद ब खुद जो है वो जाएगी। यानी अगर ऑलरेडी हमारे पास वो अनस्टेबल है तो वो हर चीज़ स्टेबिलिटी की तरफ जाती है, खुद ही जाएगी, दौड़ कर स्टेबिलिटी गेन करने के लिए जाएगी। अब एक चीज़ है वो ऑलरेडी स्टेबल है, हमने उसको अनस्टेबल करना है, तो उसका दिमाग ख़राब है कि वो स्टेबिलिटी से खुद ब खुद अनस्टेबिलिटी की तरफ जाए। तो अगर किसी चीज़ को जो स्टेबल है, ठीक है, सेट है बिल्कुल, उसको हमने अनस्टेबल करना है तो उसके लिए उसके साथ कुछ करना पड़ेगा, ठीक है, उसको एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो जब हम ज़बरदस्ती करके फोर्सफुली एनर्जी प्रोवाइड करेंगे उसको, तो फिर जो है वो अनस्टेबिलिटी की तरफ जाएगा, खुद ब खुद नहीं जाएगा। तो ये नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन या प्रोसेस होते हैं। तो ये रिवर्स प्रोसेस है हमारे पास स्पॉन्टेनियस का, वो खुद होता है या खुद नहीं होता, ठीक है। और ये सिर्फ तभी होगा जब हम एनर्जी जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये रिवर्सिबल भी होगा, यानी एनर्जी दे के तो हम कुछ भी कर सकते हैं, उसको रिवर्स रिएक्शंस में भी लेके जा सकते हैं, ठीक है। और नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हमारे पास इसमें ऐड कर ली, एंडोथर्मिक होगा, ज़ाहिर है जब इसको एनर्जी प्रोवाइड करें, ये हमेशा ट्रू नहीं होता कि सारे जो नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हों एंडोथर्मिक ही हों। तो कॉमनली हम यही कहते हैं कि जो नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हैं वो क्या होते हैं, एंडोथर्मिक होते हैं। जो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हैं वो एक्सोथर्मिक होते हैं, ठीक है। अब इसकी एग्जांपल्स में हमारे पास उसकी एग्जांपल जो स्पॉन्टेनियस की है उनको रिवर्स कर दें। उसमें था कि flow of water from higher level to lower level, इसमें from lower level to higher level, ठीक है। आप गहराई से आप ऊंचाई की तरफ पानी को भेजना चाहते हैं तो फिर क्या करना पड़ेगा, उस पर वर्क करना पड़ेगा, उसको एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। जिस तरह हम इलेक्ट्रिक मोटर लगाते हैं उसमें से पानी नीचे से ऊपर आता है तो उस पर एनर्जी लगती है, हम इलेक्ट्रिक फील्ड उसको प्रोवाइड कर रहे हैं, हम इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी जो है किसी भी फॉर्म में उसको एनर्जी प्रोवाइड करेंगे तभी पानी नीचे से ऊपर आएगा, खुद ब खुद नहीं आएगा। इसी तरह electric current lower potential, higher potential to lower potential electric current खुद जाता है, लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल की तरफ भेजना चाह रहे हैं तो फिर क्या करना पड़ेगा, एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, ठीक है। इसी तरह फ्लो ऑफ हीट, अब कोई गर्म चीज़ मौजूद है उसका टेम्परेचर ज़्यादा है तो उसमें से तो खुद ब खुद हीट जो है, अगर सिस्टम का टेम्परेचर ज़्यादा है, एक बर्तन के अंदर पानी है, हंड्रेड डिग्री टेम्परेचर है, बाहर का टेम्परेचर ट्वेंटी थर्टी डिग्री है, उसको रख दें, कुछ देर बाद आप देखेंगे टेम्परेचर उसका नॉर्मल हो जाता है, उसका टेम्परेचर लूज़ हो जाता है। तो वो क्या कर रहा है, हाटर जो बॉडी है हमारे पास उससे कोल्डर बॉडी की तरफ खुद ब खुद एनर्जी जो है मूव कर रही है हीट की फॉर्म में। ये स्पॉन्टेनियस की एग्जांपल हो जाएगी। और हमेशा हमें पता है कि हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ जो है बॉडी टेम्परेचर उसका हीट की फॉर्म में एनर्जी लूज़ करती है और वो थर्मल इक्विलिब्रियम में आ जाते हैं दोनों सिस्टम। लेकिन अगर इसका रिवर्स करना है, एक ऑलरेडी कोल्डर बॉडी है उससे हमने हीट को, उसको, उससे हमने एनर्जी को in the form of heat जो है क्या करना है, भेजना है किसमें, हाटर बॉडी की तरफ, तो इस पे एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी। जिस तरह रेफ्रिजरेटर है हमारे पास, ठीक है, उसमें आप देखें फ्रिज के अंदर का जो टेम्परेचर है वो कम है, बाहर का ज़्यादा है, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या करना, जब उसका दरवाज़ा खोलते हैं तो हीट अंदर से बाहर जाएगी, अंदर से जो हमारे पास कोल्डर कोल्डनेस है, उसकी जो ठंडक है वो हमें महसूस होती है बाहर, यानी उसमें से उसकी जो हीट है एनर्जी की फॉर्म में वो बाहर निकल रही है। लेकिन वो कोल्डनेस प्रोड्यूस करने के लिए हमें एनर्जी चाहिए, उसके लिए आप उसको ज़ाहिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं। तो ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा, नॉन स्पॉन्टेनियस की एग्जांपल है।
इस तरह गैसेस का diffusion from low pressure to higher pressure की तरफ, ठीक है, ऑलरेडी गैस की कंसंट्रेशन प्रेशर कम है एक जगह पे, ठीक है, ये तो हम पढ़ते हैं कि डिफ्यूजन होती है या इफ्यूजन होती है, हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ जाएगी, जहाँ पे गैसेस के मालिक्यूल ज़्यादा हैं, अगर उनको कोई जगह मिल जाए, दूसरा एम्प्टी बर्तन मिल जाए, जगह उनको प्रोवाइड कर दें, तो वो दौड़ कर दूसरे ऐसे उसमें जाएंगे जहाँ पे उनका प्रेशर कम है खुद ही। लेकिन अगर लोअर प्रेशर से हायर प्रेशर की तरफ आपने भेजना है तो फिर एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, इस खुद ये प्रोसेस नहीं होगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल आसान स्पॉन्टेनियस और नॉन स्पॉन्टेनियस के हवाले से कुछ बातें हैं, यहाँ से इसको रीड करें, ये भी समझें, आपके पास बुक है वहाँ से भी पढ़ें तो बिल्कुल इसमें कोई चीज़ मुश्किल नहीं है। बस इसकी क्या डेफिनेशन है और क्या एग्जांपल्स हैं, तो शॉर्ट क्वेश्चंस या एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से इनको तैयार कर लें। उसके बाद हमारा टॉपिक है सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। हमने पहला लॉ पढ़ा था थर्मोडायनामिक्स का, जिसके मुताबिक कि जो law of conservation of energy है कि सिस्टम और सराउंडिंग की टोटल एनर्जी कंजर्व रहती है, या एनर्जी जो है वो एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज हो जाती है, ट्रांसफ़र हो जाती है, कभी डिस्ट्रॉय नहीं होती और ना कभी क्रिएट होती है। तो उसके बाद अब सेकंड लॉ, तो पहली चीज़ ये कि सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में की ज़रूरत क्यों पेश आई, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में क्या खामियां थीं, क्या उसमें कमियां थीं, लिमिटेशंस थीं, जिनकी बेस पे हमें सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स जो है उसको फार्मूलेट करना पड़ा। तो सबसे पहले कुछ लिमिटेशंस देखते हैं फर्स्ट लॉ की। फर्स्ट लॉ के मुताबिक वर्क जो है that is completely converted to heat और heat is completely converted into work. हमने पढ़ा था कि एनर्जी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में क्या हो जाती है, ट्रांसफ़र हो जाती है, कन्वर्ट हो जाती है। यानी वर्क एक एनर्जी की फॉर्म है, हीट भी एनर्जी की एक फॉर्म है, तो वर्क से हीट में, हीट से वर्क में फर्स्ट लॉ कहता है कि एनर्जी ट्रांसफ़र हो जाती है और कम्प्लीटली जितनी आपने उसको हीट की फॉर्म में एनर्जी प्रोवाइड की वो सारी की सारी वर्क में जा सकती है फर्स्ट लॉ के मुताबिक। लेकिन ये लिमिटेशन है, ऐसा नहीं होता। अब इसका ये मतलब है कि अगर आप जो है कोई आपके पास मशीन है, कोई डिवाइस है, उसको आप हीट प्रोवाइड कर, हीट की फॉर्म में एनर्जी दे रहे हैं या इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हैं, कुछ भी, तो जितनी आपने एनर्जी हीट की फॉर्म में प्रोवाइड की, let's see उसको ट्वेंटी जोल आपने हीट की फॉर्म में एनर्जी दी, तो उसका ट्वेंटी का ट्वेंटी जोल वो मशीन उसको यूज़ करके, यूटिलाइज़ करके ट्वेंटी जोल उतना ही काम दे, उतना ही हमारी आउटपुट हो। यानी जितनी आपने इनपुट दी उतनी वो आउटपुट दे। दूसरे लफ्ज़ों में उसकी एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट हो। तो कोई ऐसी मशीन नहीं है जो हंड्रेड परसेंट हमें एफिशिएंसी दे, उसकी हमेशा एफिशिएंसी जो है वो हंड्रेड परसेंट से कम होती है। ये इसके आगे एग्जाम, इसको सेकंड लॉ में हम इसको देखेंगे, उसके एग्जांपल्स में वो उसकी ये टर्म्स हैं कि कभी भी किसी भी डिवाइस की हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी नहीं हो सकती, वो आइडियल केस होते हैं, रियल केस में कम होती है एफिशिएंसी। तो इसके मुताबिक सारी की सारी एनर्जी जो आपने प्रोवाइड की वो वर्क की फॉर्म में ट्रांसफ़र हो जाएगी, या वर्क जो है वो हीट की फॉर्म में ट्रांसफ़र हो सकता है। ये एक इसकी लिमिटेशन है, हमेशा ये ठीक बात नहीं होती, रियलिटी जो है इसके बरअक्स है। दूसरा point, first law of thermodynamics जो है इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं करता, कोई इसमें बात नहीं है कि क्यों केमिकल रिएक्शन कंप्लीट नहीं होते, या रिवर्सिबल रिएक्शंस होती हैं तो उनमें तो वैसे कंप्लीशन नहीं होती, रिएक्शन चलते रहते हैं। कोई दूसरा केमिकल रिएक्शन है वो भी इरिवर्सिबल हो, कंप्लीट नहीं होती कंप्लीशन से पहले, या उसमें मतलब हंड्रेड परसेंट रिएक्शन कंप्लीट नहीं होगा। ठीक है, अब देखें एक फ्रिज के अंदर आपने किस चीज़ को रखा, आप एक रिएक्शन चाह रहे हैं, उसको फ्रीज़ करना चाह रहे हैं, गोश्त वगैरह कुछ भी है, तो आप कब तक उसको इस प्रोसेस को रोक कर रखेंगे? यानी जितना भी उसको टेम्परेचर कम दे, कभी ना कभी जाके उसके अंदर केमिकल प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, वो चीज़ ख़राब होना शुरू हो जाएगी। आप मुकम्मल तौर पे हंड्रेड परसेंट रिएक्शन को ना स्टॉप कर सकते हैं ना कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ भी इसने एक्सप्लेन नहीं की। तीसरा point, first law of thermodynamics जो है इस चीज़ के बारे में प्रोडिक्ट नहीं करता कि कोई एक प्रोसेस है, क्या वो पॉसिबल भी है या नहीं है, स्पॉन्टेनियसली वो खुद ब खुद वो प्रोसेस होगा या नहीं होगा, या वो रिएक्शन फिजिबल है या नहीं है। ठीक है, जिस तरह हम पढ़ते हैं कि सिंपल एक वाटर बनाने के लिए हमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन चाहिए। अब थर्मोडायनामिक्स किसी चीज़ की, किसी रिएक्शन की स्टडी करते हैं तो उसमें हम यही देखते हैं कि आया ये रिएक्शन फिजिबल है या नहीं है। तो पानी बनाने के लिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन चाहिए और ये फिजिबल रिएक्शन होता है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एक डेफिनेट प्रोपोर्शन में जब आपस में मिलेंगे उनके दरमियान रिएक्शन होगा, और फिर रिएक्शन कंडीशंस जो हैं वो कौन सी होंगी, किस रिएक्शन कंडीशन पे कौन से रिएक्टेंट्स किस प्रोपोर्शन में आपस में रिएक्ट करें तो एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट बनेगा। इसके बारे में हमें फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स नहीं बताता कुछ। फिजिबिलिटी ऑफ अ रिएक्शन, कोई दो स्पेसिफिक रिएक्टेंट्स के दरमियान रिएक्शन हो और एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट बने, और किन कंडीशंस में वो प्रोडक्ट बनेगा, और रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन आपस में डेफिनेट प्रोपोर्शन क्या हो, ठीक है, तो इस बारे में फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स कुछ नहीं बताता। ये सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में या बाद की बातें हैं, वो बताते हैं कि एक केमिकल रिएक्शन को प्रोसीड करने के लिए थर्मोडायनामिकली उसकी गिब्स फ्री एनर्जी जो है वो नेगेटिव होगी। आगे हम इसको स्टडी करेंगे तो वो एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगा, ठीक है, उसकी हम एंथैल्पी स्टडी करेंगे। तो ये बातें जो हैं सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में या बाद में आएंगी। फर्स्ट लॉ इस चीज़ को भी प्रेडिक्ट नहीं करता कि आया कोई रिएक्शन, कोई प्रोसेस फिजिबल है या नहीं है। चौथा पॉइंट, First law of thermodynamics हमें फ्लो ऑफ हीट की डायरेक्शन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं देता। हीट किस डायरेक्शन में फ्लो करेगी नहीं पता, ठीक है। ज़ीरो लॉ जो हमारे पास थर्मोडायनामिक्स का था उसमें हमने स्टडी किया था कि इक्विलिब्रियम, थर्मल इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश होता है दो सिस्टम्स के दरमियान अगर, ठीक है, अगर दो सिस्टम हम करीब ले के आए, उनके दरमियान टेम्परेचर का डिफरेंस है, एक का थर्टी डिग्री है, एक का ट्वेंटी डिग्री है, तो क्या होगा, उनके दरमियान हीट का ट्रांसफ़र होगा और हीट की फ्लो की डायरेक्शन क्या होगी, हायर टेम्परेचर वाले सिस्टम से लोअर टेम्परेचर वाले सिस्टम की तरफ हीट फ्लो करेगी और उनका टेम्परेचर थोड़ी देर बाद बराबर हो जाएगा, हम कहेंगे वो थर्मल इक्विलिब्रियम में आ गए। तो टेम्परेचर की हमने यहाँ से डेफिनेशन पढ़ी थी कि टेम्परेचर बेसिकली हमारे पास वो फिज़िकल प्रॉपर्टी है जो किसी सिस्टम में हीट के फ्लो की डायरेक्शन को इंडिकेट करती है। हम देखेंगे कि जिस डायरेक्शन से, जिस सिस्टम से दूसरे सिस्टम की तरफ हीट फ्लो कर रही है, तो जिस सिस्टम से कर रही है उसका टेम्परेचर ज़्यादा होगा, जिसकी तरफ कर रही है उसका टेम्परेचर कम होगा। लेकिन उस टाइम तक क्योंकि ज़ीरोथ लॉ, जब ये भी मैंने बताया था कि फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ के बाद ज़ीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स जो है डिस्कवर हुआ, वो बनाया गया। तो ये बाद में ज़ीरोथ लॉ ने आके जो है हीट के फ्लो की डायरेक्शन को एक्सप्लेन किया। First law of thermodynamics heat की बात तो करता है कि हीट और वर्क की फॉर्म में एनर्जी का ट्रांसफ़र तो होता है सिस्टम्स के दरमियान, उनकी एनर्जी चेंज होती है, बढ़ती है, कम होती है, लेकिन डायरेक्शन क्या होगी हीट के फ्लो की, इसके बारे में फर्स्ट लॉ कुछ नहीं बताता, खामोश है। इसके अलावा एक पॉइंट ये भी है, अभी हमने स्पॉन्टेनियस में भी पढ़ा कि जितने भी नेचुरली अकरिंग प्रोसेस हैं वो हमेशा खुद ब खुद उसमें चेंजेस आती हैं, खुद ही होती हैं, स्पॉन्टेनियसली उसमें चेंजेस आती हैं ऐसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में वो इक्विलिब्रियम पे पहुंच जाएं। अगर इक्विलिब्रियम उनमें आ जाता है, ठीक है, तो उस डायरेक्शन में जाएंगे जिस डायरेक्शन में हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। अगर इक्विलिब्रियम आ जाता है तो ठीक, अदरवाइज उनकी डायरेक्शन क्या होगी, हमेशा फ्रॉम हायर टू लोअर होगी, स्पॉन्टेनियसली तभी जाएगा, from stability to sorry from unstability to stability जो है वो मूव करेगा। तो इस बारे में भी फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स जो है कोई एक्सप्लेनेशन नहीं देता। तो इन तमाम ऊपर वाली जो हमने अभी पढ़ी, इन ऑब्जर्वेशंस की बेस पे एक और लॉ बनाया गया जिसको हम कहते हैं सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। इसकी क्या स्टेटमेंट्स हैं, क्या डेफिनेशंस हैं, इसके अकॉर्डिंग हीट, अब इसने देखें हीट की डायरेक्शन जो है वो भी इंडिकेट कर दी। Heat can not flow itself from colder body to और हायर बॉडी। वो ये कहता है कि कोल्डर बॉडी से हाटर बॉडी की तरफ खुद ब खुद हीट फ्लो नहीं करेगी। तो अभी हमने पढ़ा नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है तो उसमें स्पॉन्टेनियसली खुद हीट जो है वो नहीं जाती। ये भी एक सेकंड लॉ की स्टेटमेंट है। दूसरा ये कहता है कि जितने भी नेचुरली नेचुरल प्रोसेस हैं, जितने भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हैं, वो एक ही डायरेक्शन में होते हैं और उनको रिवर्स नहीं किया जा सकता। ये इनकी जर्नल जो है डेफिनेशंस हैं सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स की। एक स्टेटमेंट इसकी क्लासियल स्टेटमेंट साइंटिस्ट उसने ये दी, उसने कहा कि एक, अब वो बात आएगी कि एक कोई हमारे पास मशीन है, कोई डिवाइस है, हम कहते हैं खुद ही काम करे, सेल्फ एक्टिंग डिवाइस है, ठीक है, तो उसके लिए ये पॉसिबल नहीं है कि वो लोअर टेम्परेचर वाली बॉडी से हायर टेम्परेचर वाली बॉडी की तरफ हीट को ट्रांसफ़र करे, खुद ही सेल्फ एक्टिंग करिए ना। तो सेल्फ एक्टिंग का मतलब ये हो क्या होता है कि उसको हम कोई एनर्जी को हीट प्रोवाइड ना करें, ठीक है। तो अगर उसको हम कोई हीट एनर्जी प्रोवाइड नहीं करते तो फिर तो वो हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ जिस तरह एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होता है उसमें तो वो बात चलेगी, लेकिन एक self acting device, machine, engine, pump कुछ भी है, वो लोअर टेम्परेचर से हायर टेम्परेचर की तरफ हीट को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, उसके लिए पॉसिबल नहीं है। हाँ, without the expenditure of energy, अगर एनर्जी उसको देती हैं, एनर्जी खर्च करेगी तब हो सकता है, एनर्जी खर्च किए बगैर वो ऐसा नहीं कर सकता। ये क्लासिक बात वही है, सारी डेफिनेशंस उनका जो कंसेप्ट है वो सेम ही है, डिफरेंट वे में उन्होंने इसको एक्सप्लेन किया हुआ है। और एक स्टेटमेंट कि कोई हीट इंजन, वही कोई डिवाइस जो है उसका हंड्रेड परसेंट थर्मल एफिशिएंसी नहीं होती, यानी अगर आपने उसको जितनी हीट थर्मल एनर्जी उसको प्रोवाइड की, सारी की सारी थर्मल एनर्जी जो है वर्क में कन्वर्ट नहीं होगी, यानी जितना आपने उसको input the in the form of thermal energy वो उतनी आउटपुट नहीं दे सकेगा in the form of mechanical work. Hundred percent efficiency नहीं हो सकती किसी भी इंजन की, उससे कम होगी। ये फिर डिपेंड करता है एफिशिएंसी, हम फिर फाइंड करते हैं कि किसी इंजन की एफिशिएंसी कितनी है, ठीक है, उसको फिर मुख्तलिफ वे से उसकी एफिशिएंसी को बढ़ाया जाता है। तो लेकिन हंड्रेड परसेंट तक एक आइडियल केस तो हो सकता है, रियल प्रैक्टिकल वर्क में हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी नहीं होती। सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स की ये कुछ स्टेटमेंट्स हैं। उसके बाद ये क्या करता है, इसकी क्या एप्लीकेशन है, इसने वो सारी लिमिटेशंस जो फर्स्ट लॉ की थी मोस्टली जो है उनको ये एक्सप्लेन करता है। ये हमें बताता है कि एनर्जी जो है किस डायरेक्शन में ट्रांसफ़र होगी, ठीक है। तो ज़ाहिर है इसके स्टेटमेंट में भी है कि ये लोअर टेम्परेचर से हायर टेम्परेचर की तरफ खुद ब खुद नहीं जाएगा। अगर कोई प्रोसेस हो रहा है ऐसा तो मतलब वो नॉन स्पॉन्टेनियस है। एनर्जी अगर आप दे रहे हैं तो फिर कह सकते हैं कि वो लोअर टू हायर जा रही है, अदरवाइज हायर टू लोअर। तो एक डायरेक्शन की इसने बात की।
दूसरा, ये हमें किसी रिएक्शन की स्पॉन्टेनिटी के बारे में बताता है कि ख़ुद ब खुद रिएक्शन होगा या नहीं होगा, वो रिएक्शन फिजिबल है या नहीं है। तो फिर हम इसकी आगे जो इसकी एप्लीकेशन है, आगे हम इसकी वो देखेंगे, गिब्स फ्री एनर्जी इससे फाइंड करते हैं या एंट्रोपी फाइंड करते हैं। तो एंट्रोपी की वैल्यू गिब्स फ्री एनर्जी की वैल्यू से कैलकुलेट करके हम देखते हैं कि अगर डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव में आ रही है, क्योंकि इस सेकेंड लॉ की आउटपुट है एंट्रोपी, उसको हम आगे पढ़ेंगे। एंट्रोपी और एंथैल्पी एक इक्वेशन है आगे, फिर उसमें हम पुट करके हम गिब्स फ्री एनर्जी हर रिएक्शन के लिए डेल्टा जी की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। वो डेल्टा जी की वैल्यू सेकेंड लॉ को इम्प्लीमेंट किए बगैर फाइंड नहीं की जा सकती, क्योंकि सेकेंड लॉ की आउटपुट जो है हमारे पास आउटकम, इसका जो रिजल्ट है वो है एंट्रोपी, चेंज इन एंट्रोपी। वो क्या होती है इसको हम नेक्स्ट देखेंगे। एंट्रोपी का फैक्टर, उसकी वैल्यू हम पुट करते हैं फार्मूले में, तभी जाके हम गिब्स फ्री एनर्जी फाइंड कर सकते हैं। और गिब्स फ्री एनर्जी की वैल्यू हम देखेंगे, अगर नेगेटिव में है तो इसका मतलब वो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है, अगर डेल्टा जी की वैल्यू हमारे पास पॉजिटिव में आ रही है तो इसका मतलब वो रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस है, वो रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस है, वो फिजिबल नहीं है, वो खुद ब खुद नहीं होगा। तो इस तरह से इसने रिएक्शन की फिजिबिलिटी के बारे में भी इम्पोर्टेंस जो है इन्फॉर्मेशन दी। दूसरा ये बताता है कि इक्विलिब्रियम कंडीशंस के बारे में, जिस तरह हमने पहले बात की कि एक स्पेसिफिक रिएक्शन को होने के लिए किस कंडीशन पे टेम्परेचर कितना होना चाहिए, कितना प्रेशर होगा, तो ये कंडीशंस जो हैं या इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या होंगी, किस जो है वो कंडीशंस पे एक रिएक्शन इक्विलिब्रियम अटेन कर लेगा यानी कंप्लीशन की तरफ जाएगा, तो इसके बारे में भी ये इन्फॉर्मेशन देता है। इसके अलावा इससे हम ये फाइंड कर सकते हैं कि जिस तरह हमने बात की कि हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी तो नहीं हो सकती, तो फिर कितनी है, सेवेंटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट, जितनी हमने हीट उसको प्रोवाइड की किसी मशीन को, किसी डिवाइस को, तो उस हीट का कितना हिस्सा, कितना फ्रैक्शन जो है वो वर्क में कन्वर्ट हुआ। जितनी हमने हीट दी, जितना हमने इनपुट दी, उसके बदले में सिस्टम ने आउटपुट कितनी दी, तो उसकी हम एफिशिएंसी जो है हम फाइंड कर सकते हैं किसी मशीन से। ये भी सेकंड लॉ की एक एप्लीकेशन है, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल और कॉमन चीज़ें हैं, इसके हवाले से ये इसको देखें और इसको स्टडी करें। लेकिन ये second law, first law important है हमारे पास थर्मोडायनामिक्स में। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट हम एंट्रोपी, एंथैल्पी के बारे में बात करेंगे।